ओके, तो कैसे हो भाई लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और बड़े ही मज़े से होंगे। तो आज हम आ गए हैं अपने नए वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक पे, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वही है sensitivity पे। तो भाई ये ऐसा टॉपिक है ना जो मार्केट में बहुत ज़्यादा घूमता है, बट कोई भी इस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि भाई लोगों को खुद ही नहीं पता कि भाई एक्चुअली में sensitivity होती क्या है और इसका लिटरल फंक्शन है क्या। क्योंकि अब sensitivity को जानने से पहले हमें ये समझना होगा भाई sensitivity को जानना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो भाई मैं इसको आपको एग्जांपल के तौर से समझाऊंगा आपको, क्योंकि भाई जैसे कि आप जानते हैं कि sensitivity एक ऐसा चीज़ है जबकि आपको गेम प्ले को डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। sensitivity जैसे आप मान लो gyro sensitivity, ADS sensitivity, camera sensitivity और दो तीन तरह के और sensitivity है जो आपको डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है, और उसके बारे में अगर हमें पता नहीं हो भाई ऑब्वियस सा बात है कि वो हमारे गेम प्ले को इम्पैक्ट करेगा और अल्टीमेटली हमें ऐसा फील होता है भाई पता नहीं हमारा जो गेम प्ले है वो इम्प्रूव क्यों नहीं हो रहा है। तो भाई इसका सीधा सीधा सा रीज़न बस यही है कि अगर आप जो मेन चीज़ें हैं जैसे कि sensitivity हो गया और बहुत सारे ऐसे टॉपिक है उस पर ध्यान नहीं दोगे तो एक टाइम पे आने के बाद आपका जो गेम प्ले है वो सैचुरेट हो जाएगा और ऑब्वियसली इम्प्रूव नहीं करेगा। तो भाई अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिनको भी ऐसा फीलिंग आ रहा है तो वो भाई आराम से अभी वीडियो छोड़ के जा सकते हैं।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
खैर अब हम बात करते हैं अपने sensitivity की। तो भाई sensitivity स्टार्ट करने से पहले आप ये जान लो कि हमारे अंदर कमी क्या होती है जिसके कारण हम sensitivity को समझ नहीं पाते हैं। तो भाई हमारे अंदर जो सबसे पहली कमी ये है कि हम मैक्सिमम टाइम क्या करते हैं कि भाई अपनी जो sensitivity है वो किसी और से चुपचाप से कॉपी कर लेते हैं, जो कि भाई सबसे बड़ा और सबसे घटिया बात हो सकता है। क्योंकि दूसरी की sensitivity कॉपी करना is equals to आप आंख बंद करके किसी की आंसर शीट से अपना कॉपी कर रहे हो, क्यों आपको पता भी नहीं है वो आपके लिए सही है वो आपके लिए गलत है, बस आप उसे कॉपी किए जा रहे हो। क्योंकि भाई मेरा रिफ्लेक्स जो है और जो थर्ड पर्सन होगा वो ऑब्वियस सा बात है वो किसी का हमारा जो रिफ्लेक्स है वो मैच नहीं करेगा, बहुत रेयरली केस में मैच करेगा। और हम जो है किसी का sensitivity कॉपी करते हैं कब, जब भाई हमें पता नहीं होता है कि आखिर में sensitivity है क्या। और मैक्सिमम टाइम हम क्या करते हैं भाई कि sensitivity किसी प्रोफेशनल प्लेयर का कॉपी कर लेते हैं। तो भाई आप ये बताओ कि हमारा जो रिफ्लेक्सेस है और एक जो प्रोफेशनल प्लेयर्स हैं उनका रिफ्लेक्सेस कभी एक दूसरे से मैच कर सकता है क्या? ऑब्वियस सी बात है वो हमसे बहुत ज़्यादा ट्रेंड है और बहुत ज़्यादा हमसे ज़्यादा PUBG खेले हुए हैं, तो उनका जाके sensitivity हमसे बिल्कुल ही अलग होने वाला है और उनका sensitivity हम कॉपी कर लेते हैं तो भाई ये बिल्कुल ही गलत है। ये तो वही बात हो गई कि हम मार्केट में गए और बोल रहे हैं भाई सबसे बढ़िया प्रोसेसर है वो दे दे हमें यार, तो मार्केट वाला भी हमें बोलता है हाँ भाई आजकल मार्केट में i9 आया हुआ है, वो one of the best processor है, भैया वो ले लो। और हम बस महंगा बहुत सारा पैसा दे के वो प्रोसेसर उठा के ले आते हैं और हमें ये पता भी नहीं होता भाई ये प्रोसेसर हमारे लिए अच्छा है, बुरा है, या हमारे लिए हमारे काम से ज़्यादा है या हमारे काम से बहुत कम है। खैर अब बातें तो बहुत सारी हो गई, आपको मैं ज़्यादा बोर नहीं करने वाला। अब हम डायरेक्ट आ जाते हैं अपने sensitivity की बात पे। तो चलिए, अपना sensitivity है वो स्टार्ट होता है सबसे पहले जो आपको ऊपर दिख रहा होगा ओवरऑल जो लिखा हुआ है। ओवरऑल का मतलब ये हुआ लो, मीडियम, हाई और कस्टमाइज़। तो ये जो टॉपिक है इसके बारे में हम सबसे अंत में बात करेंगे, क्योंकि आपको पहले जो बात है वो पूरा का पूरा जो sensitivity है वो समझ में आ जाए, फिर हम बताऊंगा मैं कि ये जो लो, मीडियम, हाई और कस्टमाइज sensitivity है वो एग्जैक्टली होते क्या है। तो भाई लोग सबसे पहला जो अपना sensitivity आता है उसका नाम है कैमरा sensitivity. तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा थर्ड पर्सन कैमरा और फर्स्ट पर्सन कैमरा और कैमरा। तो भाई जो हमारा जो फर्स्ट पर्सन कैमरा है वो तब काम आएगा जब हम अपना FPP mode में खेलेंगे। तो जो भी FPP mode में खेलते हैं तो वो एग्जैक्टली सेम काम करेगा जैसा मैं सेटिंग करूँगा थर्ड पर्सन कैमरा में। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं थर्ड पर्सन अपना जो ये कैमरा sensitivity होता है फ्री लुक वो होता क्या है। तो जैसे आपको ये दिख रहा होगा ना, जब भी हम मूव करते हैं और अपना जो ये आई बॉल से आगे पीछे दायां बायां देखते हैं तो इसे कहते हैं कैमरा, मतलब फ्री लुक। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ कि जब मैं इसे एकदम मिनिमम पे सेट कर दूँ 1 पे, तो ये देख रहे हो आप, मैं इसे कितना, ये ऑलमोस्ट ज़ीरो हो गया। ये मेरा जो है ना ये मूव ही नहीं कर रहा है, देख रहे हो आप। और जब मैं इसे मान लो कि मैक्सिमम 300 पे सेट कर दूँ तो ये देखो मैं एक बार ऐसे करूँगा तो ये पूरा रोटेट कर जाएगा, देख रहे हो आप, एक बार ऐसे करने में पूरा रोटेट कर जाएगा। तो भाई ये जो अपना sensitivity है ये डिपेंड करता है कि आप कितना एरिया दौड़ने टाइम या मूव करने टाइम कैप्चर करना चाहते हो। जैसे कि आप मान लो हम ऑलमोस्ट हाफ पे आते हैं तो भी अपना जो फ्री लुक है वो बहुत ज़्यादा है। तो मुझे तो इतना फास्ट नहीं पसंद है कि भाई मैं इतना ज़्यादा फास्ट पसंद करूँ, तो मैं इसे अप्रॉक्सीमेटली 80 के आसपास सेट करके रखता हूँ। तो अब जो अपना ये कैमरा दिख रहा है, तो ये जो आपको दिख रहा है ना मैप में जहाँ पे ये 1 लिखा हुआ है, तो अपना sensitivity यहाँ पे ये वाला काम करेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो हमारा ये वाला जो है कैमरा sensitivity वो थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। और अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट sensitivity की तरफ।
अपना जो नेक्स्ट sensitivity है उसका नाम है कैमरा। तो भाई ये जो sensitivity है ये हमें तब काम आती है जब हम अपना एम करते रहते हैं। जैसे कि आप मान लो ये जो मेरा ये दिख रहा है ना आपको, जब मैं एम कर रहा हूँ फ्री कैमरा, तो ये काम आता है। जैसे कि आप मान लो कि मैं फिर से इसे खोल लूँ तो आपको ऐसे दिख रहा है ये यहाँ पे थर्ड पर्सन नो स्कोप, जैसे मैंने इसे 80 किया हुआ है तो जब मैं नो स्कोप मतलब जो मेरा क्रॉस एयर है तो मैं अगर मैं अपने फिंगर को मूव करता हूँ तो वन प्लेस से दूसरी प्लेस पे आने पे इसे कितना टाइम लगता है। ये है मेरा कैमरा sensitivity पे, क्योंकि नो स्कोप पे है। तो जैसे कि आप देखिए अगर मैं इसे मैक्सिमम पे सेट कर देता हूँ तो ये देखिए क्या होगा, ये देख रहे हो आप, एक बार हाथ डालती भाई ये बूम क्या भाग रहा है, देख रहे हो। तो आप कभी भी इस टाइप से शूट कर पाओगे? तो इसे कहते हैं हम, हमारी जो कैमरा sensitivity है उसे हम वापस 80 पे कर लेते हैं। और फिर अपना जो आता है अपना रेड डॉट होलोग्राफिक और एम असिस्ट, ये आपको तब काम आएगा जब मैं मान लो कि ये रेड डॉट लगाया हुआ हूँ और जब मैंने ही जैसे मैंने स्कोप इन किया तो ये वाला जो है ना ये आपको तब काम आएगा जब उसे आप बढ़ाओगे घटाओगे। और उसी तरीके से जितने भी sensitivity है कैमरा वाली 4x, 3x, 6x, 8x, ये सारे के सारे आप पे डिपेंड करती है कि आप कितना अपना sensitivity रखते हो अपने कैमरा का। तो भाई ये वाली आपको जितना ज़्यादा हाई रखोगे उतना ज़्यादा आपका रिफ्लेक्सेस बढ़ेगा। बट हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसे 300 पे कर लो, क्योंकि इससे क्या होगा कि आप मान लो कि इस एम पे शूट कर रहे हो और आपको इस एम पे शिफ्ट करना है, तो क्या होगा कि आप जब हल्का सा भी ऐसा करोगे तो आपका जो देख रहे हो, जब मैं ऐसे कर रहा हूँ तो ये बहुत ज़्यादा भाग जा रहा है। तो आपको इतना ही रखना है जितना आपका थंब मूवमेंट हो और वो एकदम एक्यूरेट हो। इसलिए इसे ना ज़्यादा आप बढ़ा सकते हैं ना ज़्यादा आप घटा सकते हैं। और ये जो आपको दिख रहा है फर्स्ट पर्सन, ये आपको तब काम आएगा जब आप अगर आप FAP mode में खेलते हो। तो ये था भाई अपना कैमरा के बारे में sensitivity का। अब मूव करते हैं अपने ADS की तरफ। अब भाई अपना जो ADS है ना वो एक बहुत ही ज़्यादा टेक्निकल टर्म है। तो सबसे पहले तो जान लेते हैं भाई अपना ADS का मतलब क्या होता है। तो भाई ADS का मतलब होता है एम डाउन साइड। तो अब बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होगा भाई एम डाउन साइड मतलब होता क्या है। तो हम लोग मैक्सिमम टाइम बोलते हैं भाई ADS खोल के रख, मतलब ये नहीं भाई, अपना ADS का एग्जैक्ट मतलब ये नहीं होता है। तो ADS होता क्या एग्जैक्टली? तो ADS एक कॉम्बिनेशन होता है जब हम शूट करते रहते हैं और अपने रिकॉइल को कंट्रोल करते रहते हैं। जैसे कि आप देखिए जब मैं शूट कर रहा हूँ और अपने रिकॉइल को कंट्रोल कर रहा हूँ तो यहाँ पे आता है ADS का काम। तो जैसे कि आप देख लीजिए, फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको दिखाऊं कि मैं अपने ADS के जो रेड डॉट है उसको ADS तो सबसे अच्छा आपको दिखेगा इसमें 4x पे। मान लीजिए कि मैं 4x वाले को 300 कर लेता हूँ ADS को, ठीक है, और अपना 4x लगा लेते हैं। अब जब मैं शूट करूँगा तो ये देखो क्या होगा, ये देख रहे हो भाई, ऐसे शूट करना तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, देख रहे हो, ये देखो, ये दिख रहा है आपको। तो भाई ADS का मतलब एग्जैक्ट मतलब ही यही होता है कि ADS aim down side, मतलब कि जब आप शूट कर रहे हो तो अपने रिकॉइल को कैसे कंट्रोल कर रहे हो। तो अब जब अपने ADS को हमने 4x वाले को कम कर लेते हैं, तो जैसे मान लो मैंने अपने ADS को अप्रॉक्सीमेटली 36 कर दिया। अब देखो अब क्या होगा, जब मैं शूट कर रहा हूँ अभी भी ये बहुत ज़्यादा शेकी है, देख रहे हो, बहुत ज़्यादा शेकी है ये। तो ADS आप पूछोगे भाई तो ADS का जो अपना सेटिंग होता है वो ज़्यादा अच्छा होता है या कम अच्छा होता है? तो भाई मैं तो बोलूँगा जो अपना ADS का सेटिंग होता है वो आप जितना कम रखो उतना अच्छा है, क्योंकि आप जितना कम रखोगे वो आपका जो इतना एम है वो ज़्यादा चिपकेगा। तो अगर आप चाहते हो कि अपना ADS बढ़ा के रखो तो ऑब्वियस सा बात है आपकी जो एक्यूरेसी है वो मतलब कम हो जाएगी, बट आपका रिफ्लेक्सेस फास्ट हो जाएगा। तो वो आप कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपना ADS का सेटिंग कैसा रखना चाहते हो। जैसे कि अगर आप मान लो कि मैं रेड डॉट वाले पे आ जाता हूँ, मान लो रेड डॉट को मैं 300 कर दिया और अपना रेड डॉट लगा लेते हैं। अब देख रहे हो मैं जब रेड डॉट से शूट करूँगा तो ये देखो, ये देख रहे हो भाई, कभी एम कर पाऊँगा। तो आपको एक बैलेंस बना के रखना है, ना ज़्यादा कम ना बहुत ज़्यादा। तो अब ये था अपने ADS के बारे में। अब मूव करते हैं अपने जायरो की तरफ। तो भाई जहाँ से अब आती है जायरो की बात, तो मैं आपको बता दूं कि मैं एक जायरो प्लेयर हूँ और मैं जायरो खेलता हूँ स्कोप ऑन पे। अब स्कोप ऑन पे मैं इसलिए खेलता हूँ क्योंकि जब भी क्लोज रेंज फाइट होती है तो मैं पसंद करता हूँ कि मैं अपने थंब को यूज़ करूँ, और इसलिए मैं हमेशा स्कोप ऑन पे खेलता हूँ। तो जैसे आपको मेरा दिख रहा होगा जायरो सेटिंग, तो जायरो सेटिंग से पहले भाई जान लेते हैं कि भाई अपनी जो जायरो होती है वो होती क्या है। तो भाई जायरोस्कोप क्या होता है कि जब अपने फ़ोन को हम राइट या लेफ़्ट मूव करते हैं, या मान लो आप अगर ऐसे मैथमेटिकल टर्म में समझे, जब भी अपने फ़ोन को हम अपने एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस में मूव करेंगे तो हमारा जो एम है उसी हिसाब से एडजस्ट होता है। तो अब जायरोस्कोप यूज़ क्यों करना चाहिए भाई? क्योंकि ऑब्वियस सा बात है कि अगर हम किसी मैकेनिकल चीज़ से अपने रिकॉइल को कंट्रोल करें या फिर एम करें तो वो थोड़ा एक्यूरेट हो जाता है, बल्कि हमने अपने जब हम फिजिकल चीज़ से अपना एम करते हैं, तो इसीलिए हमें जायरो यूज़ करना चाहिए। तो अब जहाँ तक रहती है जायरो की बात, तो बहुत लोग बोलते हैं भाई कि जायरो मैक्सिमम रखें या मिनिमम रखें या फिर बीच का रखें। तो भाई मैं आपको ये बोलूँगा कि जो जायरो की सेटिंग होती है ना वो कम्प्लीटली आपके सेटिंग पे डिपेंड करता है।
जैसे कि आप मान लो कि अब जायरो मैं खेल तो रहा हूँ, बट मैं एकदम न्यू न्यू जायरो पे शिफ्ट किया हूँ, तो ऑब्वियस सा बात है अगर मैं जायरो सब जो इतना भी आपको मेरा सेटिंग दिख रहा होगा, ये जो आपको 300, 300, 230, 160 दिख रहा है, तो ये ऐसे ही नहीं मैंने रख लिया है। बहुत दिन प्रैक्टिस करने के बाद ये सेटिंग मुझे सूट किया है, तब जाके मैंने इसे रखा है। अगर आप डायरेक्टली ऐसा रखते हो तो ऑब्वियस बात आपका बहुत बार एम चोक कर जाएगा और थोड़ा प्रॉब्लम होगा। तो आप स्टार्टिंग में थोड़ा कम रखो और धीरे धीरे अपनी sensitivity को जायरो को बढ़ा सकते हो, ताकि आपका एम जो है थोड़ा और ज़्यादा एक्यूरेट हो। तो अब भाई, अब ये थी अपनी पूरी की पूरी sensitivity की बात। अब इसमें आपको कोई भी कमी लगी हो या फिर ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे आराम से comment section में पूछ सकते हैं। और अब आते हैं अपने सबसे लास्ट वाले सेक्शन पे, जो कि मैंने छोड़ दिया था, जो अपना ये जो दिया हुआ है PUBG वालों की तरफ से लो, मीडियम, हाई और कस्टमाइज़ वाला सिस्टम, ये होता क्या है। तो भाई अपना जो लो, मीडियम, हाई कस्टमाइज़ होता है, ये PUBG वालों ने एक डिफ़ॉल्ट सेटिंग दे दिया है कि आप भाई अगर आपको अपना कस्टमाइज़ में सेट नहीं करना है तो आप लो, मीडियम, हाई पे आराम से रख सकते हो। तो आप भाई आप पूछोगे भाई ये फ़ोन किस फ़ोन के लिए आप कौन सा सेटिंग रिकमेंड करना चाहोगे, तो भाई मेरे हिसाब से अगर आपका फ़ोन जो है वो लो एंड डिवाइस है जिसमें बहुत कम रैम है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप मैक्स टू मैक्स मीडियम पे ही जाओ। और अगर मान लो आपका जो फ़ोन है वो एवरेज है और उसका जो रैम है 4 GB है, बट जो आपका प्रोसेसर है वो बहुत स्लो है, तो आप हाई पे रख सकते हो। और अगर आपका हाई एंड डिवाइस है जैसे कि आईफोन, OnePlus 70, OnePlus की डिवाइसेस हैं, तो आप आराम से कस्टमाइज़ करो और जो आपका मन है उस टाइप की आप sensitivity को रख सकते हो। तो भाई ये था हमारा जो आज का पूरा का पूरा टॉपिक sensitivity पे। तो अगर आपको इसमें कुछ भी कमी लगी हो या फिर ऐसा कुछ भी हो जो मैंने छोड़ दिया हो, तो आप मुझे आराम से comment section में पूछ सकते हो और मैं उसका आंसर आपको दे दूंगा। और इस तरह की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे बताना, और इससे अगर आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन मिला हो, जिससे कि अगर आपको लगे कि भाई सच में मुझे इन्फॉर्मेशन मिला इस वीडियो को देखने के बाद, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और उन्हें भी बताओ भाई कि भाई जो अपना sensitivity है उसका लिटरल मीनिंग होता क्या है और मतलब अपना जो सेटिंग होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए। अगर आप चाहोगे तो मैं आपको अगले वीडियो में अपना जायरो सेटिंग या फिर जायरो को आपको कैसे प्रैक्टिस करना चाहिए या छोटी मोटी जो ट्रेनिंग करता हूँ मैं ट्रेनिंग अरीना के, वो आपको दिखा सकता हूँ। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। Till then thank you, bye bye, take care.